आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और एकदम सही नाप के साथ बेसन का हलवा। ये देखिए कितना दानेदार बेसन का हलवा बनके तैयार हुआ है। ना ही ये कोई लापसी बनके तैयार हुआ है, ना ही कोई एकदम गीला गीला, बहुत ही बढ़िया एकदम परफेक्ट तरीका है, परफेक्ट नाप के साथ आपको बताने वाली हूँ। और अगर आप इस तरीके से बेसन का हलवा बनाएंगे तो हर बार आपका बेसन का हलवा एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगा। ये देखिए एक एक दाना दिख रहा है और घी की क्वांटिटी देखिए इसमें एकदम बढ़िया से है। बहुत ही बढ़िया बेसन का हलवा आप घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ यहाँ पे मेजरमेंट ले रखे हैं, सारी मैंने एक ही कटोरी ली है और सबका एक एक नाप पे एक कटोरी बेसन है, एक तिहाई कप मैंने यहाँ पे घी लिया है, एक कटोरी मैंने यहाँ पे पानी लिया है और आधा कटोरी मैंने यहाँ पे चीनी लिया है। तो यहाँ पे देखिए एक ही कटोरी से सारे मैंने मेजर लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़ा सा घी डालेंगे, एक चम्मच के करीब यहाँ पे घी डाल के, और जो हमने ड्राई फ्रूट लिया है ना उसको हम रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम काजू, बादाम और पिस्ता डाल देंगे। किशमिश को हम बाद में यूज़ करेंगे क्योंकि किशमिश जल्दी भुन जाती है। तो लो फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है जब तक थोड़ा सा ये रोस्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं इसको भून चुकी हूँ। और अब क्या करना है, यहाँ पे मैं अब किशमिश को भी ऐड कर दूँगी इसमें और इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। किशमिश इसलिए बाद में ऐड कर रही हूँ क्योंकि पहले डालते तो वो जल जाती। अब ये देखिए यहाँ पे अच्छे से भुन चुके हैं तो इनको अब निकाल लेते हैं, गैस को बंद कर देते हैं और यहाँ पे ड्राई फ्रूट को निकाल लेते हैं। ड्राई फ्रूट को निकालने के बाद हम यहाँ पे इसको ठंडा कर लेंगे। देखिए यहाँ पे इसको ठंडा कर लेंगे और ये जो घी बच रहा है ना इसको हम दोबारा उसी कटोरी में डाल लेंगे। अब चाशनी तैयार करते हैं। एक कप मैंने यहाँ पे चीनी ले लिया है और इसको मैं डाल रही हूँ, एक कप ही यहाँ पे पानी डाल रही हूँ और इसको यहाँ पे हमें मेल्ट कर देना है चीनी को, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पहले चीनी को अच्छे से यहाँ पे घोल लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे इसमें डाल रही हूँ मैं केसर के कुछ लच्छे डाल रही हूँ और उसके बाद इसको अच्छे से हमें चीनी को घोल लेना है। बस इतना ही करना है, कोई एक या दो तार की चाशनी तैयार नहीं करनी है। जो मैं आपको क्वांटिटी बता रही हूँ उसी हिसाब से बनाइएगा। आपका बेसन का हलवा ना गीला होगा ना ही टाइट होगा, बहुत ही परफेक्ट हलवा बनके तैयार होगा। चाशनी तैयार होगी। अब कढ़ाई में एक कप बेसन डाल देंगे और उसमें हम डाल देंगे दो चम्मच सूजी डाल देंगे। सूजी आप बारीक मोटी कोई सी भी ले सकते हैं। और इसको डालने के बाद ना हमें ध्यान रखना है लो फ्लेम पे ही इसको हमें रोस्ट करना है, लगातार चलाते हुए बेसन को छोड़ना नहीं है, नहीं तो वो चिपक जाएगा और जल जाएगा। तो इसीलिए लगातार चलाना है जब तक इसमें एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए और थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए। इस तरीके से बनाने से ना हलवा बहुत ही दानेदार बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा, एक एक दाना दिखाई देगा।
तो यहाँ पे देखिए बेसन जो है भुन चुका है, थोड़ा सा कलर इसमें चेंज भी हो चुका है। अब जो घी बच गया था ना वो हम डाल देंगे और थोड़ा सा घी एक चम्मच हम बचा लेंगे। तो यहाँ पे अब घी में इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको अब हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। ये ध्यान रखना है, हमें जो चलाने का काम है ना वही मुश्किल काम है, बस यही हमें अच्छे से करना है। जितना अच्छे से आप इसको भूनेंगे ना आपका हलवा बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगा। तो लो फ्लेम पे ही इसको भी भूनना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए हल्का सा और इसमें एक अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए। तो यहाँ पे देखिए इसका कलर जो है हल्का हल्का चेंज हो गया है, बहुत बढ़िया से ये भुन चुका है। अब यहाँ पे इसको लगातार चलाना है, ये देखिए। तो इसको देखिए अच्छे से भून रहे हैं, कलर भी बहुत बढ़िया आ गया है। ज़्यादा नहीं भुनेंगे और इसको ध्यान रखना है हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, नहीं तो जल जाएगा और खाने में एकदम ये ना कड़वा लगेगा बेसन का हलवा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। और दाने आप देख सकते हैं साइड में, आपको कढ़ाई के साइड में दिख रहा होगा। अब इसमें देखिए पानी के थोड़े से छींटे मार रही हूँ। ये हम बेसन के जब लड्डू बनाते हैं ना तो भी हम यही प्रोसेस करते हैं। इससे क्या होगा ना, दाने जो है ना वो उभर जाते हैं बेसन में और बेसन का हलवा जो है वो दानेदार हो जाता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जब आप इसमें छींटे मारे, जब तक ये बबल्स आना बंद ना हो जाए, झाग आना बंद ना हो जाए, तब तक इसको चलाना है। फ्लेम को लो पे ही रखना है शुरू से लेके अंत तक। और यहाँ पे देखिए अब जो है बबल्स इसमें कम हो गए हैं। एक बार मैं फिर इसमें पानी का छिट्टा मारने वाली हूँ ताकि जो हलवा है ना वो बहुत ही दानेदार बन के तैयार हो और खाने पे लगे कि आप कुछ खा रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप उसको एकदम ही खा रहे हैं और वो अंदर एकदम आराम से निकल जा रहा है। दोबारा से मैंने यहाँ पे पानी का कुछ छिट्टा मारा है। बहुत ज़्यादा पानी का छिट्टा नहीं मारना है, हल्का सा मारना है। ये प्रोसेस सेम लड्डू में बनता है और ऐसे आप लड्डू भी बना सकते हैं, बस उसमें थोड़ा सा घी कम जाएगा। तो बस यहाँ पे अब इसको देखिए अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। बबल्स आने तक, इसको बंद होने तक हमें इसी तरीके से लगातार चलाना है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है और फ्लेम को आपको लो पे ही रखना है, इस बात का आपको ख़ास ध्यान रखना है। तो बस यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं मिक्स करती जा रही हूँ उसको और बबल्स बिल्कुल बंद होते जा रहे हैं। यही प्रोसेस है। इस तरीके से हलवा बनाइए और बिल्कुल जो मैंने मेजर लिए हैं आप उसी से लीजिए। एक कटोरी कोई भी सेट कर लें या कप सेट कर लें, उसी से बनाएंगे ना तो हलवा बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब आती है इसमें चाशनी डालने की बारी। तो पहले जो है ना आपको थोड़ी थोड़ी चाशनी डाल के और फ्लेम को अब कर देंगे मीडियम पे, इसको मिलाते जाना है, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे इसको अच्छे से हम मिलाएंगे, एक बार अच्छे से मिक्स हो जाएगा, फिर दोबारा हम चाशनी डालेंगे। एक साथ डालेंगे ना तो हलवा जो है ना एकदम लापसी भी बन के तैयार हो सकता है, तो थोड़ी थोड़ी चाशनी ही डालनी है। तो यहाँ पे देखिए पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और उसके बाद फिर मैं थोड़ी सी चाशनी डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा चाशनी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। इससे क्या होगा ना, आपको ये कंफर्म रहेगा कि आपका हलवा जो है वो गीला नहीं होएगा और ख़राब भी नहीं होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा ही मैं पानी डाल रही हूँ, लेकिन हलवा जो है वो गीला नहीं हो रहा है, बिल्कुल एकदम लापसी की तरह नहीं हो रहा है। और ये दाने आप देखिए, कलर आप देख सकते हैं हलवे का बहुत ही बढ़िया आ गया, एकदम निखर के आ गया है। अब इसमें मैं सारा जो है ये चाशनी डाल दे रही हूँ। अब फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम पे कर रखा है। अच्छे से इसको मैश करते हुए, अच्छे से दबाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे बेसन का हलवा जो है बस बन के तैयार है। कुछ ही देर में तुरंत ही सारा जो पानी है वो सोख लेता है। अब या क्या देखिए ये आपको ध्यान रखना है, बेसन में कभी भी बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है हलवा बनाते समय। और यहाँ पे अब घी मैंने थोड़ा सा डाल दिया है, जो हमारा बचा था वो बाकी घी हम बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से देखिए मिक्स कर लिया है और हलवा यहाँ पे बनके तैयार है। मैं आपको कह रही थी बेसन में बहुत ही कम पानी जा, जा, जा डाला जाता है। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे ना तो बेसन का हलवा जो है ना वो लापसी बन के तैयार हो जाएगा। अब यहाँ मैंने इसमें इलायची पाउडर डाला है और कुछ जो ड्राई फ्रूट हमने फ्राई करके रखे थे वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट मैंने बचा के रख लिए हैं ताकि मैं इसको बाद में गार्निश कर लूँ। बस यहाँ पे देखिए बेसन का एकदम दानेदार बहुत ही बढ़िया हलवा बनके तैयार है। ये देखिए, देखने से लग रहा है ना बहुत ही हलवा जो है बढ़िया बनके तैयार हुआ है। एक एक दाना यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए ऐसा नहीं है कि एकदम स्लिपरी सा है, बहुत बढ़िया हलवा बनके तैयार हुआ है। तो आप भी इस हलवे को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।